एक व्यक्ति तभी मान होता है जब वह अपने आप में स्वतंत्र होता है भारत के एक जाने माने पत्रकार तता प्रमुख बुद्धी जीवी एक ऐसे समाज सुधारक जिन्होंने सामाजिक समानता पर तता स्त्रीयों की स्तिति में सुधार पर बल दिया आज हम बात करेंगे गनपती दिक्षितर सुब्रमनियम अयर की नमस्कार मैं खुशी और आप सुन रहे हैं बोस रेडियो की नई पॉटकास सीरीज जिसका नाम है निडर पत्रकारों की कहानी सुब्रमनियम अयर का जन जनवरी 1855 में ततकालीन तंजोर जिले के तिरोवाडी में हुआ था वे गनपती दिक्षित के साथ पुत्रों में से चौथे थे जो मुनसिफ के तिरोवाडी में दरबार में एक वकील थे सुब्रमनियम अयर ने अपनी प्रारंबिक स्कूली शिक्षा तिरोवाडी में की और 1871 में सेंट पीटर कॉलेज तंजोर से मेट्रिक किया 1873 में उन्होंने योग्यता में अपनी कला प्रक्षिक्षन उतीन की और 1874 से 75 तक मदरास में एक्षिक्षन प्रक्षिक्षन पाठक्रम में भाग लिया सर्टी मुत्यस्वामी अईयर को मदरास उच्षिन आयले की बेंच में न्युक्त किये जाने के लिए अपना समर्थन देने के लिए सुब्रमन्यम अईयर ने अपने साधियों के साथ मिलकर 20 सितंबर 1878 में दव हिंदू की स्थापना की शुरुवात में दव हिंदू को एक सापताहिक के रूप में शुरू किया गया था लेकिन बाद में इसे एक त्री सापताहिक और फिर एक दैनिक में बदल दिया गया साथ ही तमिल भाषा के समाचार पत्र स्वदेश मित्रन की स्थापना भी उनके द्वारा 1882 में की गई थी हिंदू ने अपनी स्थापना के बाद पहली बार अपनी उपस्तिती दर्ज कराई सुब्रमन्यम अईयर अपने ज्वलंत लेखों के लिए खूब जाने जाते थे सुब्रमन्यम अईयर ने भारत की स्वतंत्रता के लिए सक्रिय रूप से समर्थन किया और ब्रिटिस सामराज्यवाद का विरोध करने के लिए अपना अखवार का इस्तमाल किया 1897 में जब बाल गंगाधर तिलक को ब्रिटिश अधिकारियों ने गिरफतार किया तो दो हिंदू ने गिरफतारी की कड़ी निंदा की 3 दिसंबर 1883 को अखवार सौम मांट रोड पर चला गया और दो नेशनल प्रेस नामक अपना स्वैम का प्रेस स्थापित किया सुब्रमनियम अईयर ने हिंदू समाज में सुधार के लिए जोड़ दान अभियान चलाया स्थानिय भाषा में बोलने के मैतन को मैसूस किया और अपने सार्वजनिक ब्याख्यानों में तमिल में जनता को संबोधित किया आज के इस पॉड़कास्ट में सिर्फ इतना ही ऐसे ही और पॉड़कास्ट के लिए जुड़े रहे बोस रेडियो के साथ धन्यवाद